Hello everyone, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब हैप्पी होंगे, पॉजिटिव फील कर रहे होंगे, पॉजिटिव सोच रहे होंगे। सो आज जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ ये कलेक्टिव और timeless reading होगी, जिसमें हम देखेंगे आपके पार्टनर की फीलिंग्स इस वक्त current feelings क्या हैं। ठीक है, ये रीडिंग जनरल होगी, जरूरी नहीं कि सब पे रिजोनेट करे, पर मोस्ट ऑफ the time कर जरूर जाती है। ठीक है, सो देखते हैं ओवरऑल आपकी जो लाइफ में पार्टनर है, लड़का है लड़की है, ओवरऑल उनकी ज़िंदगी में वो इस वक्त आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनको ध्यान भी है या नहीं, या ओवरऑल हम लोग उनकी एनर्जीज को चेक करेंगे। बट शफलिंग के टाइम पे मैं चाहूँगी आप ये आभास करें, ये एहसास करें, लाइक ये फील करें कि वो अभी इसी वक्त आप ही के साथ हैं, आपके साथ में बैठे हुए हैं और आपका हाथ में हाथ पकड़कर बैठे हुए हैं, या कोई भी ऐसी ब्यूटीफुल मेमोरी जो है आप सोचना चाहें वो इमेजिन कर सकते हैं। आप लोगों को क्या आवाज़ सुनाई दे रही है? चिड़िया चू चू चू, मतलब अजीब सी लाइक चिड़ियों की आवाज़ सुनाई दे रही है। कितनी क्लियर है आज। एक सेकंड, हाँ एक सेकंड हो, मैं आई। आप लोग शायद बिलीव नहीं करोगे, बहुत ही ब्यूटीफुल बर्ड्स मैंने देखा मेरे घर के अंदर आ चुके हैं और उनका ही आवाज़ था। मुझे लगा अरे ये आवाज़ कहाँ से आ रही थी, बहुत ही ब्यूटीफुल सीन था, काश कैप्चर कर पाती, पर उस वक्त ऐसा था ना कि मुझे रियलाइज़ नहीं हुआ कि ऐसा मैं कुछ देखूंगी। बहुत ही ब्यूटीफुल था। सो था इसलिए क्योंकि वो उड़ गए सब मुझे देख के, और मुझे पता होता तो मैं नहीं जाती। <laughs> खैर ओके, आप कहीं से आवाज़ आ रही है आज, पता नहीं क्यों आ रहा है, कहाँ कहाँ से आवाज़ें आ रही है। एनीवेज चलिए आज देखते हैं कि आपके पर्सन की फीलिंग्स क्या हैं। ठीक है, यूनिवर्स मुझे बताएं मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर की फीलिंग्स क्या हैं, उनके प्रति वो क्या सोच रहे हैं। क्विक, एकदम क्विक रीडिंग करेंगे हम, ओवरऑल चेक करेंगे। जिनको बहुत शॉर्टेस्ट रीडिंग देखनी है, 1 मिनट वाली या एकदम छोटी छोटी, वो इंस्टाग्राम पे ज़रूर मुझे फॉलो करें। मैं शॉर्ट शॉर्ट वीडियोज़ और pick a card जो है वो इंस्टाग्राम पे डालती रहती हूँ। ठीक है, काफ़ी स्ट्रांगली मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन आपको स्टॉक कर रहे हैं। आपके पर्सन ही भी हो सकती है, लड़का लड़की कोई भी हो सकते हैं। एनर्जीज पे फोकस करें। ठीक है, काफ़ी हद तक टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन की एनर्जी है, आपकी पर्सनालिटी जिनसे आप डील कर रहे हैं, ये मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। न सिर्फ आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हुए दिख रहे हैं, आपको मिस बहुत कर रहे हैं। ठीक है, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, मे भी ऐसा दिख रहा है, दिखा रहे होंगे आपको कि अपनी लाइफ में ये बहुत ज़्यादा बिजी हैं या इन्हें आपका दूर दूर तक आपकी चिंता नहीं है। बट मुझे ओवरऑल दिखाई दे रहा है ये अपने दोस्तों से आपके बारे में बहुत बात करते हैं। दोस्त या कोई ऐसा परिजन है जिनसे ये शेयर कर रहे हैं आपके बारे में बातें कि आप ऐसा करते थे, आप साथ थे तो ये होता था, वो होता था। कोई ऐसी मेमोरी है जो ये बार बार लोगों के साथ डिस्कस करते हुए मुझे महसूस हो रहे हैं। काफ़ी एनर्जीज इनकी स्ट्रांग है। फाइव ऑफ पेंटिकल को क्लैरिफाई करें।
यस, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन आपसे बात ज़रूर करना चाहते हैं बट बात नहीं करना चाहते। अब आप समझोगे नहीं, अब बोलोगे ये दीदी क्या बोल दिया, मुझे समझ ही नहीं आया। मैं आपको बताती हूँ प्रॉब्लम क्या है कि मन में वही आवाज़ चल रही है जहाँ पे उनको चाहिए कि वो आपसे कम्युनिकेट करें, जहाँ पे उनको चाहिए कि वो आपसे बात करें, बट सामने ये क्या एक्सप्रेस कर रहे हैं कि मुझे बात करने में दूर दूर तक इंटरेस्ट नहीं, तुम मुझसे दूर रहो तो ज़्यादा बेहतर। लाइक बोलते हैं ना कि ऐसा बिहेवियर है जैसे कि अपनी ज़िंदगी में बहुत मज़े मज़े से चल रहे हैं, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है आप हो या नहीं हो, बट फ्रैंकली स्पीकिंग ये अंदर से बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं। आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मुझे ऐसी मेमोरीज दिखाई दे रही हैं जहाँ पर लिटरली मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये चीज़ों को लाइक बोलते हैं ना, इस तरह अपने आप को बिजी रख रहे हैं जिससे इन चीज़ों से निकल सके, बाहर निकल सके। जो चीज़ें समझो आप फील कर रहे हो ना, जो आप लोगों का इस वक्त वाइब्रेशन या जिस तरह की एनर्जीज आपकी है ना, वो मुझे लग रहा है कि इसी तरीके से इस पर्सन तक जा रहे हैं या इस पर्सन ही तक जा रहे हैं और वही वो भी फील कर रहे हैं। ये मैं भी दिखा नहीं रहे हो क्योंकि ये जिस पर्सनालिटी से आप डील कर रहे हैं ये बहुत ज़्यादा, इनके अंदर पेशेंस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, आपसे ज़्यादा है, आपसे 4 गुना ज़्यादा होगा। पेशेंस भी बहुत है और काफ़ी हद तक मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है ईगोइस्टिक बहुत है, ठीक है, रूड है या ईगोइस्टिक है। पॉसिबिलिटीज है कि बातचीत या तो नहीं कर रहे हैं या इनका बात करना थोड़ा इमेच्योर हो सकता है, ठीक है। लाइक दिखने के लिए मैच्योर होंगे बट कहीं हद तक मुझे इनमें इमेच्योरिटीज बहुत दिखाई दे रही है कि मतलब कुछ बचपना, ठीक है, इमेच्योरिटी मतलब बचपना, गोस्ट मतलब बातचीत नहीं कर रहे हैं या एकदम बात कट आउट कर लिया है, आपसे दूरी बना रहे हैं। टू ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि एक अजीब तरीके की हट है इनके अंदर, एक होता है ना जिद, बिना वजह की कोई अजीब सी जिद है। यूनिवर्स मुझे बताए किस चीज़ की जिद करके बैठे हुए हैं। मेरे व्यूअर्स को क्लैरिफाई करें किस चीज़ की जिद है इनके अंदर। इनको आपके साथ फ्रेश स्टार्ट जरूर करना है। यस, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है इनको आपके साथ फ्रेश स्टार्ट जरूर करना है। ये आपके साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं, ये चाहते हैं आप दोनों के रिश्ते का रीयूनियन हो, बट काफी स्ट्रांगली मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है जैसे इनके अंदर एक अजीब सी जिद है कि बोलते ना कुछ चीजों में ये आपसे ऐसी उम्मीद लगा कर बैठे हैं कि आप मान जाएंगे, कन्विंस हो जाएंगे, लाइक ईजी है। उनको लग रहा है कि अगर वो कंट्रोल करेंगे ना खुद को तो आप अग्री कर जाएंगे उनके टर्म्स एंड कंडीशंस को मानने के लिए, इसीलिए ये पर्सन आपसे दूरी बनाकर बैठे हुए हैं। यूनिवर्स मुझे the magician का कार्ड क्लैरिफाई करें, इस एनर्जी को क्लैरिफाई करें। काफी स्ट्रांगली मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हो अपने पर्सन को, इसके कारण आपकी सेम वाइब्स उन तक जा रही है। जो चीजें आप फील करते हो वो फील करते हैं, जो सोचते हो वो सोचते हैं। जो आप लोग समझो पानी भी पी रहे हो तो उन्हें भी उसी वक्त ही पानी चाहिए होता है। मिरर इफेक्ट मुझे इसे दिखाई दे रहा है, ये बहुत ज्यादा मिरर इफेक्ट। आप लोग में से काफी लोगों का भी बता देती हूँ, इस वक्त हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है। हार्ट चक्रा यानी कि हमारे ठीक सीने के बीचों बीच ना एक चक्रा होता है, इसके बारे में यूट्यूब या गूगल पे देख लेना आप, ठीक है। ये हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है आपका। ये कुछ ऐसा हो गया ना कि समझो मान के चलो ये एक आईना है, आईना बहुत टाइम तक अगर साफ नहीं करो तो कैसा होता है ना, धूल लग जाती है, मिट्टी लग जाती है, जब तक आप उतना उसको साफ ना करो, लाइक ऐसा होता है ना। तो ऐसा कुछ आपका हार्ट चक्रा भी मुझे दिखाई दे रहा है। वो एक आपका हार्ट चक्रा, आपका दिल का जो ये चक्कर है, चक्रा है ना, 7 चक्रास होते हैं हमारी बॉडी में टोटल, ठीक है, उससे ज्यादा होते हैं, अधिक होते हैं, पर फोकस जो है 7 पे किया जाता है, ओके। और उसके बीच में हमारे पास जो हार्ट चक्रा होता है ना, उसको हमें साफ करने की ज़रूरत है, इस वक्त हील करने की ज़रूरत है। जब हार्ट चक्रा में प्रॉब्लम्स आती है ना तो हमें प्यार से दिक्कत हो जाती है, लाइक रीयूनियन नहीं होता, रिकन्सिलेशन होता है, रिकन्सिलेशन नहीं होता है, प्यार से दुख होता है, कोई भी इंसान हमारी लाइफ में आ रहा है वो सिर्फ हमें हर्ट करके चला जा रहा है, या कोई भी तकलीफ हमने ही बर्दाश्त करनी है, सडन ऐसी ऐसी न्यूज़ आ जाना जो हमारे हित में ना हो, हमें तकलीफ दे जाए, हमें डैमेज कर दे, हम बार बार रो रहे हैं, एंजाइटी ले रहे हैं, एक अजीब सी रेस्टलेसनेस, एक अजीब सा इम्पेशेंट बिहेवियर हमारे अंदर आ जाता है। यूजुअली इस चीज़ को हील करने के लिए सेल्फ लव कहा जाता है, प्रैक्टिस करो, बट मुझे काफ़ी हद तक दिखाई दे रहा है कि काफ़ी लोगों के लिए सेल्फ लव ईजी नहीं होता है, काफ़ी लोगों के लिए, क्योंकि मुझे आप लोगों के कार्ड्स में ना क्लियरली दिखाई दे रहा है आप लोगों के हार्ट चक्र ब्लॉक होने के कारण आप लोगों की लाइफ में जो प्रोसेस सीधे तरीके से होना चाहिए वो बहुत घूम घूम कर हो रहा है, लाइक इस तरह, लाइक घूम रहा है, सर्कल सर्कल सर्कल, जो अपनी डेस्टिनेशन पे जाना है वो जगह पर पहुंच ही नहीं पा रहा है। जिस बंदे से मिलना है, जिस बंदे से कनेक्ट होकर लाइक वाइब्रेशन जा रही है आप लोगों की, एनर्जीज एक्सचेंज हो रही है, आप उनको हील कर रहे हो, आप खुद हील हो रहे हो, लेकिन आपका हार्ट चक्र ब्लॉक होने के कारण क्या हो रहा है ना, रीयूनियन या रिकंसिलेशन में ना बहुत दिक्कतें आ रही हैं। जो हो भी जा रहा है तो कमिटमेंट नहीं आ रहा है, स्टैंड नहीं ले पा रहे। तो इसको कैसे हील करना चाहिए? देखो सबसे इंपॉर्टेंट तो मैं आप लोगों को कहती ही हूँ मेडिटेशन है। मेडिटेशन आप लोग करो तो बेहतर है, नहीं तो आप किसी रेकी हीलिंग एक्सपर्ट को अप्रोच करो। रेकी हीलिंग अगर किसी से करवा रहे हो, वो कोई एक्सपर्ट होना चाहिए। रेकी हीलिंग के लिए मैं खुद अपना भी नाम कभी ना लूँ, मैं नहीं करूँ, मैं ये जानती हूँ, लेकिन ये प्रोसेस मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ रिकमेंड करूंगी कि रेकी हीलिंग कभी भी एक बुजुर्ग से करवाओ। कोई बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हो, बूढ़ा हो या बूढ़ी हो, बूढ़ी जो एजेड हो, जिनके पास बहुत एक्सपीरियंस हो, उनसे रेकी हीलिंग करवाओ। रेकी हीलिंग से क्या होगा ना कि वो आप लोगों के अंदर का जो ब्लॉकेजेस है, जहाँ पे चक्रा में प्रॉब्लम आई है, वो उसको हील करेंगे, आपको इस चीज़ से, सिचुएशन से निकालेंगे, डिटैच करेंगे। आपके अंदर का जो पेन है ना, जो अजीब सा पेन और अजीब सी तकलीफें बार बार जो है नेगेटिव चीज़ों को अट्रैक्ट कर लेना, अपनी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स क्रिएट होना, थर्ड पार्टी का हावी पोजीशन आ जाना, ये सब वो बंद हो जाएगा, ठीक है। आप हील हो जाओगे, ठीक है। हील होने के लिए किसी बुजुर्ग का इसीलिए मैं रिकमेंडेशन दूंगी, कोई भी बुजुर्ग, प्लीज़ मुझसे ये मत बोलना दीदी किस बुजुर्ग को कॉन्टैक्ट करें, आप लिंक दे दो, मेरे पास नहीं है कोई लिंक, आप प्लीज़ अपनी तरफ से थोड़ा रिसर्च करना, ओके। किसी बुजुर्ग को, क्योंकि बच्चे रेकी हीलिंग नहीं करते, वरना मैं बच्चे प्योर सोल जो होते हैं ना, बच्चे या बुजुर्गों में होते हैं, जो बुजुर्ग होते हैं ना बहुत एक्सपीरियंस उनके अंदर होते हैं। कहते हैं ना कि उनकी ब्लेसिंग्स बड़ी पावरफुल होती हैं। उन्होंने बोल दिया ना कि बेटा जुग जुग जियो तो यस जुग जुग जियोगे भाई, शादी हो जाए तो हो जाए, मतलब बुजुर्गों की बोलते हैं ब्लेसिंग्स बहुत काम की होती हैं। तो यही बुजुर्गों की रेकी हीलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो किसी की कभी भी रेकी हीलिंग करवानी है ना, हमेशा मैं रिकमेंड करूंगी एक बुजुर्ग से करवाओ। अगर आप लोगों को ये नॉलेज नहीं समझ में आ रहा, अच्छा नहीं लग रहा है, आप उसको फॉरवर्ड करो, ठीक है। नहीं अच्छा लग रहा है भले चाहिए वीडियो स्किप करो और किसी दूसरी वीडियो को किसी भी tarot रीडर की देख लो, सब इंटेलिजेंट tarot रीडर्स अवेलेबल हैं आज के दिन में, ठीक है। किसी और को अप्रोच करो, बट मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोग हील कर सको खुद को। ये हार्ट चक्रा में जो मैं ब्लॉकेजेस देख पा रही हूँ ना, उसका प्रॉब्लम ये हो गया है कि आप बहुत टाइम से ना खुद को तकलीफ लेकर बैठे हुए हो, यानी कि आसपास कुछ नेगेटिव हुआ है उसको अपने ऊपर आपने हावी कर दिया, आपके सर में बहुत ज़्यादा एंजाइटी, स्ट्रेस, एक अजीब सी वाइब्स आ गई हैं जिससे चीज़ें ठीक नहीं हो पा रही हैं। अब या तो रेकी हीलिंग अगर आप लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो तो आप यूट्यूब पे खुद से सीखने की कोशिश करो, ईजी नहीं होता। मैं ये कहूँगी कि बच्चे बच्चे का काम नहीं है, इसके लिए हमें किसी प्रोफेशनल की ज़रूरत पड़ जाती है। और मार्केट में बहुत सारे रेकी हीलर्स हैं, पर हमेशा कहूँगी कि एक बुजुर्ग का हाथ ज़रूरी है, रेकी हीलिंग में एक बुजुर्ग होना ज़रूरी है, वो बहुत बेस्ट काम करेंगे। दूसरी एडवाइस ये होगी, या तो ब्लू कपड़े बहुत पहनो, ब्लू कपड़े बहुत पहनो, ब्लू कलर का अपने डेली रूटीन में बोलते ना यूज़ ज़्यादा करो। ब्लू कौन सा? ये वाला जो डार्क ब्लू, मेरे नाखून दिख रहे हो, ये वाले नेल्स, ये डार्क ब्लू, ठीक है। नेल पेंट लगा लो, ठीक है। अब मैंने इसलिए नहीं लगाया, मैंने तो बेसिकली ऐसे ही लगा लिया था। ब्लू कलर का उपयोग ज़्यादा करो, ब्लू कलर के कपड़े ज़्यादा पहनो। नहीं पहन पा रहे हो और मतलब नहीं हो पा रहा है डेली बेसिस पे, तो एक धागा ब्लू कलर का, डार्क ब्लू कलर का धागा ले आओ घर में, उसको लाइक डबल टिपल करके फिर वो पहन लो हाथ में, ठीक है, जिसका कलर नहीं निकलना चाहिए, ऐसा कोई धागा पहन लो। ब्लू कलर की कोई चीज़ पहन लो, कोई ईविल आई नहीं बोलूँगी, वो जो ईविल आई आती है वो मैं नहीं बोल रही हूँ, वो ब्लू वाले नहीं, या सलमान खान वाला वो ब्रेसलेट नहीं बोल रही हूँ मैं, ठीक है, फ़र्क समझो। डार्क ब्लू कलर का मैं बोल रही हूँ, कोई ऐसी चीज़ जिससे आपकी ऑरा में जो ये प्रॉब्लम्स आई हैं, ये जो एनर्जीज नेगेटिव चीज़ों को जो रिफ्लेक्शन मिल रहा है, जो मतलब हावी हो रही है आपके ऊपर, नहीं होगी, ठीक है। ये ब्लू कलर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मेडिटेशन अगर नहीं हो पा रहा है तो ये बेसिक चीज़ें, ग्रास में ज़्यादा से ज़्यादा रहो, घास में बैठो, या प्लांटेशन, पेड़ पौधों में ज़्यादा ध्यान दो। पेड़ पौधे के जो वाइब्स होते हैं ना वो यूनिवर्स से कनेक्टेड हैं, ठीक है, तो पेड़ पौधों में ज़्यादा मन लगाओ, कोई भी ग्रीन चीज़ें काम करो, इस तरह से कोई ऐसी ऐसी चीज़ें करो जिससे आप हील हो सको। आपका हार्ट चक्र बहुत ब्लॉक्ड है, इसके कारण क्या हो रहा है ना, आपकी लाइफ में जो चीज़ें सीधे से होनी चाहिए ना वो बहुत टेढ़ी मेढ़ी हो रही है और बहुत स्लो हो रही है। मतलब क्या हो रहा है ना कि कछुए की चाल से भी बहुत स्लो हो चुका है आपका प्रोसेस। इसके कारण आपके पर्सन को जो है एहसास होता है और उसके बाद फिर उसके बाद भी वो स्टेप नहीं ले रहे, स्टैंड नहीं ले रहे, कमिटमेंट नहीं ले रहे। उसका कारण सिर्फ ये है कि आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि दोनों सामने, दोनों पर्सन और मतलब आपके पार्टनर का भी समटाइम सेम ही होता है, दोनों के सेम टाइम पे ही ब्लॉकेजेस आ जाते हैं, ठीक है। तो ये एक अजीब तरीके के आपका एक आईना है, आपके शरीर में ये चक्रा जो है एक आईने जैसा है, इसको साफ करना ज़रूरी है, इसको हील करना पड़ेगा। इसको हील करने के लिए अपनी भी थोड़ी रिसर्च करो कि कैसे कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, ठीक है। अपने लेवल पे अपना रिसर्च करो और जानने की कोशिश करो कि इस हार्ट चक्रा को आप कैसे हील करेंगे, ओके। इसको हील करो ताकि आपकी लाइफ में बेटरमेंट आ सके। और अगर आपके पर्सन का भी हीलिंग इंपॉर्टेंट है तो आप अपने थ्रू भी हीलिंग पहुंचा सकते हैं। ऐसे बहुत सारे मेथड्स हैं आज की डेट में, पर पहले खुद को हील करना, बाद में किसी और को करना, पहले आपकी हीलिंग होगी, ठीक है। तो ओवरऑल मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन आपकी मदद ज़रूर करना चाहते हैं, हर सूरत में, हर सिरे में वो आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं। जब जब आपको उनकी नीड पड़ेगी ना, वो आपके लिए खड़े रहेंगे। स्पेशली ये फाइनेंशियल हेल्प बोल रही हूँ, फाइनेंसेस की हेल्प हो सकती है या इमोशनल किसी लेवल पे ये चाहते हैं कि आपके सामने हमेशा खड़े रहे, लेकिन तब खड़े रहे जब आपको गरज है, जब आपको इनकी नीड है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होगा कि आप कुछ भी इमोशनल मैसेज इनको डाल दे कि देखो मेरी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स है, मुझसे बात कर लो, नहीं, ये एंटरटेन नहीं करेंगे, ये लिटरली नहीं करेंगे क्योंकि डिनाइल पोजीशन है, ये इस तरह एंटरटेन नहीं करेंगे। लेकिन इनको भनक पड़ गई ना कि आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा हो रहा है जो बहुत बुरा हो रहा है, ये फटाक से आपके पास आएंगे, आपको अप्रोच करेंगे, क्योंकि इनको आपकी मदद करनी है। आपने इनको बहुत कुछ दिया है, रिटर्न में ये कुछ आपको देना चाहते हैं। सिक्स ऑफ पेंटिकल का कार्ड क्लैरिफाई करें। आप लोगों का जो रिलेशन है ये काफ़ी हद तक मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि मिरर इफेक्ट है। आप जो सोचोगे वो वो सोचेंगे, आप जो फील करोगे वो वो फील करेंगे। प्रॉब्लम सिर्फ ऐसा है कि आप स्टैंड लोगे वो स्टैंड नहीं लेंगे। होता है ना वाइस एंड वर्सा, कोई एनर्जीज ऐसी होती है। प्रॉब्लम क्या होता है ना कि जब ब्लॉकेजेस होते हैं ना तब हमें हील करके वो चीज़ों को ठीक करना पड़ता है हमारी ज़िंदगी में। अब तो यार सबसे बेस्ट चीज़ ये हो गई कि एडवांस टेक्नोलॉजी है, लोगों के पास किसी ना किसी तरीके से नॉलेज मिल ही जाता है कि ये करके हम ठीक कर सकते हैं रिलेशनशिप को। पहले सोचो ये सब चीज़ों का नॉलेज ही नहीं था, फिर कैसे लोग करते थे बताओ, बेचारे तड़प तड़प के रह जाते थे। सिक्स ऑफ पेंटिकल का कार्ड क्लैरिफाई करें। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी बहुत स्ट्रांगली है और air sign Libra, Aquarius, Gemini मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। इनमें से कोई साइन आपका या सामने वाले पर्सन का हो सकता है। लियो, एरीज, सैजिटेरियस भी हो सकते हैं आपके पर्सन या पर्सन ही जिनसे आप डील कर रहे हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। एंड काफ़ी हद तक मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन जो है बहुत लोनली फील कर रहे हैं, अकेला बहुत फील कर रहे हैं। आप नहीं हो तो ये आपको याद भी बहुत कर रहे हैं। मतलब इनको कहीं ना कहीं मैं ये दिख पा रही हूँ कि इनके अंदर एक वो एनर्जी है जहाँ पे आपको मिस ज़रूर कर रहे हैं। कहीं ना कहीं एक फीलिंग्स इनके अंदर ऐसी है जहाँ पर ये चाहते हैं कि आप इनके साथ हो, हाथों में हाथ डालकर बैठे रहें और वो लंबी बातें करें, एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करें। ये उस पुराने वक्त को ज़रूर मुझे याद करते हुए दिखाई दे रहे हैं। पॉसिबिलिटीज़ मुझे काफ़ी स्ट्रांगली ये दिखाई दे रही है कि ये पर्सन जो है रात रात को सपनों में भी आपको देख रहे हैं या आपको भी इनके सपने आ रहे हैं। अगर आप में से काफ़ी लोगों को अपने पर्सन या पर्सन के बहुत सपने आ रहे हैं ना, तो इस बात से परेशान मत हो जाओ कि सपने क्यों आ रहे हैं, मुझे ये क्यों दिख रहा है। ओम गंगणपताय नमः, ओम श्री साईनाथाय नमः, ओम भूर्भुवस्सुः नमः। सॉरी एक सेकेंड ना। ओम नमः शिवाय। ओके, तो इस बात से परेशान मत हो जाओ कि आप लोगों को सपने क्यों दिख रहे हैं, क्या हो गया, हमें क्या कनेक्शन है। सपने दिखने का मतलब ये है कि वो आपको बहुत याद कर रहे हैं और आपके सपने उनको भी दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये मिरर इफेक्ट है, ये वाइब्रेशन आप लोग एक दूसरे को भेज रहे हो जिसके कारण आप दोनों को एक दूसरे के सपने दिख रहे हैं। इन्हें आपके सपने आते हैं, कई कई बार नींद में अचानक उठ भी जाते हैं, या कई कई बार इनको ऐसा लगता है जैसे कि आप इनके ठीक बगल में ही सोए हुए हो। ये आप लोगों के साथ भी हो रहा होगा, ये इनके साथ भी हो रहा है। सिमिलर, एकदम सिमिलर कॉन्सेप्ट है। नींद में या तो नींद की परेशानी या तो हेल्थ की प्रॉब्लम्स भी इनको बहुत हो रही है, ठीक है। आप में से कुछ लोगों के बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, ठीक है, तो देख लेना आप लोग में से किसकी एनर्जी रिजोनेट होती है। हर किसी के लिए नहीं होगा ये, कुछ लोगों के लिए डिफर करेगा। मुझे आज ए नाम का रिफ्लेक्शन बहुत दिख रहा है, कोई भी हो सकता है, ए आंचल, अंकिता, पता नहीं क्यों मुझे बार बार ए ए ए दिख रहा है। हो सकता है ए का कोई कनेक्शन है आप लोगों से, ए मुझे बार बार दिख रहा है, कुछ कनेक्शन है इससे आपका। अगर कुछ क्लिक हो रहा है तो ज़रूर उसको फील करने की कोशिश करो कि यूनिवर्स हो सकता है आपको किसी तरीके से मेरे थ्रू से आपको कोई साइन देना चाहता है। ए बहुत दिख रहा है बार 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 मेरे फ्लैश में रिफ्लेक्शन आ रहा है ए का, ठीक है। तो अगर ए का कुछ कनेक्शन है आपसे, तो ज़रूर ये रीडिंग आपके लिए इंपॉर्टेंट दे रही है, कह रही है ध्यान ज़्यादा दो, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे लोगों को ध्यान नहीं देना है, देना है, बट ये ए का कुछ कनेक्शन है आप लोगों से, ओके। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन आपको मिस बहुत कर रहे हैं, बट कहीं ना कहीं जैसे कि मैंने आपको कहा, हार्ट ब्लॉकेजेस होने के कारण आप लोगों को जो चीज़ चाहिए वो नहीं मिल पा रही है। यूनिवर्स मुझे और बताएं। The world, ये कंप्लीशन ज़रूर चाहते हैं और मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप लोग दोनों की ज़िंदगी का कोई एक फेज़ जो है वो चल रहा है जिसको कंप्लीट करना है। एक ऐसा बोलते हैं ना कि कभी कभी जब सर्कमस्टेंसेस बहुत बिगड़ जाते हैं ना, उस चीज़ को ठीक कैसे करना है इस बात को पकड़ना पड़ता है। मैनिफेस्टेशन एकमात्र उपाय नहीं होता है उसका, ठीक है। अगर आप लोग मैनिफेस्टेशन कर रहे हो और वर्क नहीं कर रहा है, वो क्यों वर्क नहीं कर रहा है, उसका कोई तो रूट होगा, कहीं पे तो आप लोगों से मिस्टेक हो रही है ना। मैनिफेस्टेशन नहीं कर रहे हो, प्रार्थनाएं कर रहे हो, तो क्यों प्रार्थनाएं सुनी नहीं जा रही हैं, कहाँ गलतियां हो रही हैं। हो सकता है कि आपने किसी के प्रति बारे, किसी तीसरे इंसान के बारे में ज़्यादा सोचना इंपॉर्टेंट समझ लिया है, कोई तीसरे इंसान को आप ज़्यादा सोच रहे हो, अरे उसके साथ लगता है मज़े चल रहे हैं, उसके साथ तो ज़िंदगी इसकी लय भारी हो रही है, ऐसा कुछ सोच रहे हो। या किसी को माफ़ करना है और माफ़ नहीं कर पा रहे हो, किसी एक इंसान को आपको माफ़ करना है और आप उससे माफ़ नहीं कर रहे हो, let go नहीं कर पा रहे हो और अपने आप को हर दिन दर्द दे रहे हो, जस्टिस की मांग कर रहे हो, न्याय मिले न्याय मिले, और यूनिवर्स आपसे कहता है न्याय न्याय तब मिलेगा जब तू आगे बढ़ेगी या तू आगे बढ़ेगा। आगे बढ़ नहीं रहे हो और कह रहे हो न्याय चाहिए, इसी के लिए बैठे रह जाओगे क्या? मतलब ये तो कुछ इस तरीके से है कि कोर्ट कचहरी हो रही है और बाहर आकर आप बैठ गए हो, वकील जो है वो भी एब्सेंट है, जज जो है वो भी एब्सेंट है, पर आप लोग बाहर बैठ के चीख रहे हो न्याय चाहिए न्याय चाहिए न्याय चाहिए। अरे कोर्ट बंद है इस वक्त, कोर्ट बंद है, कोर्ट खुलेगा, आपके पेपर्स पढ़े जाएंगे, वकील आएगा, जज आपकी सुनवाई सुनेगा, तब होगा ना न्याय। टाइम लगता है इस चीज़ को, प्रोसेस होता है। जहाँ अपने हमारी जो दुनिया में ही आप देखोगे न्याय होने में इतना टाइम लगता है रियल लाइफ में, तो आप सोचो भगवान के पास जब बुक्स जाती हो, वो तो अभी करोड़ों में अनगिनत, उससे भी मिलियंस बिलियंस पता नहीं कितनी बुक्स जाती होंगी, उनके पास न्याय होने में तो कितना टाइम लगेगा, लगेगा ना। अब ये नहीं है कि आप लोग निकल लोगे और उसके बाद न्याय होगा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। भगवान के कम से कम ऐसे पावर्स होते हैं कि वो जल्दी न्याय करते हैं। आपके साथ भी होगा, आप लोगों का कंप्लीशन होगा, बट ये एक फेज़ है ना, ये फेज़ आपके लिए बहुत कुछ लाएगा। ये एक सीख है आप लोगों का जो ये समय चल रहा है, आपके पर्सन और आप लोग दोनों के बीच में जो कनेक्शन है उसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। उस सीख को लो और आगे बढ़ो, ठीक है। उस लेसन को ऐसा मत लो कि अरे देखा मतलब भगवान ने मेरे साथ ऐसा किया, या उस लेसन को ऐसा मत लो कि मेरी ज़िंदगी में दुख है। इस लेसन को एज एन चैलेंज लो कि ठीक है ये चैलेंज है और मुझे अब आगे बढ़ना है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है ये पर्सन आपको अपनी दुनिया मानते हैं और प्रॉब्लम ये है कि उसके लिए उनको स्टैंड नहीं लेना है। मतलब दुनिया हो आप, लेकिन फिर भी कोई स्टैंड या कमिटमेंट लेने से दूर भाग जाते हैं। यूनिवर्स मुझे पता है इनकी प्रॉब्लम क्या है, ये क्यों स्टैंड नहीं लेते, ये क्यों कमिटमेंट नहीं लेते। इसके लिए सेपरेट वीडियो भी बनाऊंगी आगे। हाँ, ये क्यों कमिटमेंट नहीं ले रहे हैं या कोई स्टैंड क्यों नहीं ले रहे इस रिश्ते के लिए।
जस्टिस ज़रूर होगा। देखो मैंने न्याय की बात की, जस्टिस का कार्ड आप लोगों के सामने, न्याय ज़रूर मिलेगा, ठीक है, न्याय ज़रूर मिलेगा आप लोगों को। काफ़ी स्ट्रांगली हो सकता है आपके पर्सन जो है या आपकी पर्सन ही जो है लिब्रा एनर्जी है, तुला राशि वाले हो सकते हैं। न्याय ज़रूर होगा, ठीक है, आप लोगों के लिए जस्टिस होगा। ये पर्सन कमिटमेंट भी देंगे, लेकिन इस वक्त आपको कुछ लेसन्स लर्न करने हैं, ओके। ये पर्सन एट the and आपको जस्टिस देंगे, कमिटमेंट देंगे या आप लोगों के लिए स्टैंड लेंगे, या आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा होगा जहाँ पे आपको लगेगा कि ये कर्मा अब मेरे लिए काम कर रहा है। जस्टिस का कार्ड क्लैरिफाई करें। दी डेविल, एडिक्टेड हो आप अपने पर्सन को लेकर और आपके पर्सन आपको लेकर, दोनों का मैंने कहा ना सेम एनर्जीज है। आप उनको नहीं छोड़ रहे हो, वो आपको भी नहीं छोड़ रहे हैं, वो भी आपको नहीं भूल रहे, आप भी नहीं भूल रहे हो। प्रॉब्लम सिर्फ इतनी है कि आप एक्सप्रेस कर रहे हो, वो एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं या नहीं कर रही हैं, वो अपने मन में ही रखते हैं। और ये भी हो सकता है कि आप दोनों के बीच में कोई तीसरा इंसान इन्वॉल्व है जहाँ पर इस वक्त इनका ध्यान भटका हुआ है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना कि ये पर्सन जो है या ये पर्सन ही जो है वो आपसे बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, आसानी से आपको भूल कर निकल जाए ये पॉसिबल नहीं है। विजय माल्या की तरह इनके अगल बगल में लड़कियाँ ज़रूर होंगी, ठीक है, अगल बगल में हज़ार लड़कियाँ होंगी जो बहुत ओपन कपड़ों में हो रही होंगी, इंजॉय कर रही होंगी, हा हू हंस भी रही होंगी। बट प्रॉब्लम क्या है ना कि वो अलग है, आप नहीं हो, आप डिफरेंट हो, ठीक है। तो वो आपको चाहे 1010 लड़कियों में बोलते हैं ना क्यों ना घूम रहे हो, लेकिन एट the and आना उनको आप ही के पास है, क्योंकि आपकी वैल्यू, आपकी वर्थ अलग है, आपकी, आप इस लेवल पे हो, वो सब इस लेवल पे होंगे, ठीक है। तो उनको आपका एहसास होगा ज़रूर, क्योंकि वो प्यार करते हैं, चाहे किधर भी मुंह मार लें, कहीं किधर भी डिस्ट्रैक्ट क्यों ना आ जाए, घूम कर आना ही है, यू टर्न लेना ही है इनको। ये लड़कों के लिए भी वैलिड होता है, ठीक है, चाहे मलाइका शेरावत क्यों ना हो आपकी जो पर्सन ही है, ठीक है, चाहे यहाँ पे यहाँ वहाँ मूवीज़ ज़रूर क्यों ना ऐसे तैसे कर रहे हैं, लेकिन एट the and उनको आना आपके पास है, ठीक है। आपको इस वक्त ऐसा शायद लग रहा हो कि नहीं नहीं ये पॉसिबल नहीं है, ये कहाँ से अब उनको छोड़ के कहाँ से आएंगे, मैं तो भाई ऐसा हूँ, लंगूर हूँ, फंगूर हूँ, या जो भी है, अपने आप को क्रिटिसाइज़ कर रहे हो। बट ट्रस्ट मी, अगर आप लोगों ने अपनी तरफ से अपना बेस्ट दिया है इस रिश्ते को तो रिटर्न में मिलेगा, ओके। आप लोगों के पर्सन जो है आप लोगों की कदर समझेंगे और उन्हें प्यार का एहसास भी होगा और काफ़ी हद तक आप लोगों की जोड़ी दोबारा बनेगी। लेकिन एट प्रेजेंट मुझे दिखाई दे रहा है कि सर्कमस्टेंसेस जो ऐसे चल रहे हैं ना, उससे कई हद तक मुझे दिखाई दे रहा है जैसे कि आपके पर्सन सब कुछ देखकर भी आंखें बंद करना चाहते हैं, आंखें उनकी इस वक्त बंद है, ठीक है। आगे आगे हम देखते हैं कि फीलिंग्स में आगे क्या निकलता है इन फ्यूचर के वीडियोस में, कि आगे क्या करने वाले हैं, कब करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं। बट एट प्रेजेंट इनकी फीलिंग्स सिर्फ यही कहती हैं कि ये इमेच्योर है बहुत ज़्यादा, इनको आपके लिए प्यार बहुत है, मन में इनके लिए, इनके मन में आपके लिए जगह बहुत है, बहुत स्पेशल जगह पे हो, आपके मैनिफेस्टेशन काम कर रहे हैं और आप दोनों मिरर इफेक्ट कर रहे हो एक दूसरे को। बट प्रॉब्लम ये है ना, ये आपको याद भी बहुत करते हैं, बट प्रॉब्लम ये है कि अभी वो फेज़ नहीं आया जहाँ पर आप कंप्लीशन दो। आपको कंप्लीशन रीयूनियन तब होगा जब आप लोगों का एक सर्कल कंप्लीट होगा। सर्कल तब कंप्लीट होगा जब आप लेसन्स लर्न करेंगे और आगे बढ़ेंगे। जब आप आगे बढ़ते हैं, अपनी ज़िंदगी के दूसरे अध्याय को शुरू करते हैं, तब आप लोगों का रीयूनियन और रिकन्सिलेशन होता है, ठीक है। इसको और आगे मैं बाकी की वीडियोस में समझाऊंगी, क्योंकि इस वीडियो में अगर मैं समझा दी गई तो ये बहुत लंबा चलेगा, ठीक है। अब मैं साई बाबा के डेक से देख लेती हूँ आप लोगों के लिए क्या मैसेजेस हैं।
बाप रे, मैंने देखा मैंने 21 मिनट तक बात की आप लोगों से। मेरी वीडियोस बहुत लॉन्ग होती है क्या? शॉर्ट रीडिंग चाहिए होगी ना आप लोगों को? अगर आप लोगों को शॉर्ट वीडियोस देखनी है तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि दीदी शॉर्ट कर दो वीडियो, और लॉन्ग चाहिए तो बोल देना दीदी और लॉन्ग कर दो, <laughs> और क्लेम करना है तो इस रीडिंग को क्लेम कर दो, ठीक है। प्लीज़ मुझे अब ये मत बोलना दीदी आप बोलते बहुत हो। भाई मेरा काम है, मुझे बोलना पड़ता है। मैं नहीं बोलूँगी तो आप लोग सोचो ना, मैं साइलेंट वाली अगर वीडियो बनाऊँ तो कैसा रहेगा। सिर्फ कार्ड्स रखती चली जा रही हूँ और सिर्फ इशारे कर रही हूँ, कैसे कैसे मज़ा आएगा। साईं बाबा आपसे कह रहे हैं आप मेरे कार्य के माध्यम हैं, मैं आपको अपने कार्य का माध्यम बनाता हूँ। साईं बाबा कह रहे हैं, यानी कि यूनिवर्स कह रहे हैं, ईश्वर कह रहे हैं कि इनको आपके थ्रू कुछ करवाना है, आपसे कुछ ऐसा होना है, कुछ ऐसे आपके हाथ में लिखा हुआ है जो सिर्फ आप कर पाएंगे। और वो भगवान ने आपके साथ जो भी लाइफ, जो बोलते हैं ना, घटित की है, जो भी प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में डाली, वो इसलिए ताकि वो काम आप पूरा कर सके जो आपने अधूरा छोड़ा है। कोई काम आपने इनकम्प्लीट छोड़ा है या कोई पथ पे आपको पहुंचना है जहां पर आप नहीं पहुंचे हो अभी तक, इसीलिए ईश्वर वेट कर रहे हैं, यूनिवर्स वेट कर रहे हैं कि कब आप उस पाथ पर पहुंचोगे, कब आप अपनी राह पर पहुंचोगे और उसके बाद जाकर आपको वो दिया जाए जो आप डिजर्व करते हो। तो आपको ये अपने पथ को समझने की कोशिश करनी होगी, ठीक है। धारणाएं मत बनाओ, उस हर बात पे विश्वास मत करो जो आपको लगता है सच नहीं है, यानी कि कोई भी इल्यूजन मत क्रिएट करो। कुछ कभी क्या क्या होता है ना कि कभी कभी आपने किसी का डीपी देख लिया, स्टेटस देख लिया, हाँ देखा इसके तो मजे चल रहे हैं भाई, इसकी तो ज़िंदगी ले भारी है भाई, इसको क्या फ़र्क पड़ रहा है, मैं तो इसकी ज़िंदगी में नहीं हूँ ना, इसके तो बस अब तो इसको कोई पूछने वाला नहीं है। आप लोगों को नहीं पता, डीपी के ऊपर से जज मत करो। वो क्या बोलते हैं कोट, don't जज a book by its cover, like ऐसा कुछ है। कवर को बाहर, बुक की कवर को बाहर देख के ये मत बोलो कि बुक बेस्ट होगी, ये मत बोलो बुक बेकार होगी। भाई अंदर आप लोगों को मटेरियल पढ़ना होगा। तो आपके पर्सन या पर्सन ही कोई डीपी लगा रहे हैं या कोई चीज़ आपके सामने ऐसी घटित हो रही है जिससे आपको उनके बारे में कुछ पता चल रहा है, इल्यूजन डायरेक्ट मत क्रिएट करो, आपको उनका सच नहीं मालूम। साईं बाबा कह रहे हैं पहले सच नहीं पता तो चुपचाप बैठे रहो, बिना वजह की डे ड्रीमिंग करना बंद करो। अब मैं देख लेती हूँ आप लोगों के पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। हैंड रिटन मैसेजेस अभी और थोड़े ऐड करने वाले हूँ थोड़े दिन में। यूनिवर्स मुझे बताएं क्या मैसेज देना चाहेंगे मेरे व्यूअर्स को, उनके पर्सन, पर्सनी या पार्टनर के लिए, जिनसे वो बहुत प्यार करते हैं। ज़्यादा नहीं डालूंगी, देखने में बहुत कम लगते हैं ये, छोटे लगते हैं, बहुत होते हैं ये भाई, छोटू छोटू है पर बहुत है। बी डिप्लोमेटिक, आपको थोड़ा डिप्लोमेटिक होना पड़ेगा। कभी कभी कुछ चीज़ों में ना प्यार से वार करना सीखो, कंबल में लपेट के थप्पड़ लगाते हैं ना, वो सीखो। कोई बात बोलनी है ना तो उसका तरीका होता है, झगड़ा करके या रूड होकर कोई फ़ायदा नहीं। ब्लॉक कर दिया मतलब नहीं, अरे क्यों ब्लॉक किया, प्यार से बात करो ना। आप पोलाइट रहो, सामने वाले को चिल्लाने दो, चीखने दो, पोलाइट रहोगे ना आप, धीरे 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 वो रियलाइज़ करेंगे कि उनकी गलती कहाँ है। आप अपने आप में बिजी रहोगे, अपने आप में संतुष्ट और खुश रहोगे ना, तो हर कोई आपसे अट्रैक्ट ज़रूर होगा। अगर आप भी चिल्लम चिल्ली कर रहे हो तो बोलेंगे बाबा दूर रहे मेरे से।
555 किसी तरीके से आप लोगों का जो है आपकी लाइफ में कुछ हैप्पीनेस या कुछ स्पाइस आने वाला है। कहीं ऐसा हो सकता है कि आप अपने फ्रेंड्स ज़्यादा बनाओगे या सोशल गेट टुगेदर बहुत ज़्यादा करोगे। अभी हो सकता है लोगों के साथ मिलना जुलना बढ़ जाएगा या आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्पाइस आ जाएगा, या सडनली आपके पर्सन या पर्सन ही आकर आपकी लाइफ में थोड़ा स्पाइस मेंटेन करेंगे, ठीक है। काफ़ी हद तक कि 555 तभी भी आता है कि कोई पथ पे आप चल रहे हो और वो कहीं ना कहीं आपसे कंटिन्यू करने के लिए कहा जाता है। ये नंबर्स आपको स्पेशली तभी भी दिखते हैं जब आपको कहा जाता है कि कंटिन्यू करो, इस पथ पे चलते रहो, ठीक है। अब ये मत बोलना दीदी बाकी एंजल नंबर्स की मीनिंग बताओ, मैंने इंस्टाग्राम पे इसका पोस्ट डाल रखा है, आप वहाँ पे जाकर चेक कर सकते हो। और उसके अलावा मैंने यूट्यूब पे भी बहुत डाले थे बीच में भी वीडियोस में, तो वो उसको चेक कर लो यार, उसको ढूंढो कहाँ, मुझे लिंक मत बोलना प्लीज़, उधर ढूंढो, मैंने बहुत बार इसके बारे में शेयर किया है, ठीक है। फिर भी अगर फिर भी उसके बाद भी नीड लगी, मैं आने वाले फ्यूचर में डेफिनेटली टाइम निकाल के इसके ऊपर और वीडियोज़ बनाऊंगी, ओके। 333 आज लगता है एंजल नंबर्स का दिन है क्या, आप लोगों का लक चल रहा है। अच्छा, 333 कहता है कि आप लोगों के ऊपर इस वक्त थर्ड पार्टी का वजन ज़्यादा है, थर्ड पार्टी इस वक्त हैवी पोजीशन पे चल रही है। हो सकता है कि आपकी सिचुएशन इस वक्त काम नहीं कर रही है, आप कहीं ना कहीं खुद भी देख पा रहे हैं कि इस वक्त आपके पर्सन या पर्सन ही जो है पगलाए फिर रहे हैं थर्ड पार्टी को लेकर। पोजीशन इस वक्त हैवी है, बट आप चाहें तो इस पोजीशन को बदल सकते हैं, ठीक है। 333 आपको तभी भी दिखता है कि आपको कभी कोई टीम वर्क की ज़रूरत है या किसी इंसान की ज़रूरत है जिससे आप बोलते हैं ना आगे बढ़ पाए, या आपकी ज़िंदगी में किसी नए इंसान की ज़रूरत है जिससे आप आगे बढ़ेंगे। उसके बाद बोलते हैं ना, मैंने पिक्चर के बारे में एक बार बीच में एग्जाम्पल दिया था ना, कुछ कुछ होता ही है, तो आपकी ज़िंदगी में सलमान खान आ जाएगा, उसके बाद ही जाके शाहरुख खान वापस शादी करने के लिए आएगा, लाइक ऐसा ना, कुछ ऐसा भी हो सकता है। 3 के बहुत ज़्यादा मायने हैं, अब बताने बैठी तो ये वीडियो 1 घंटा चला जाएगा। फेब, जुलाई, दिसंबर ये आपके लिए इंपॉर्टेंट मंथ्स हो सकते हैं। इस महीनों में आपके लिए कोई सेलिब्रेशन या कोई इवेंट हो सकता है। ईगोइस्टिक आपके पर्सन या पर्सन ही बहुत ईगोइस्टिक है। ईगो कहाँ ले जाएंगे इतना ego. Learn about your journey, अपनी जर्नी पता करें, कौन सी जर्नी है आपकी, आप कौन सी जर्नी में हैं, उस जर्नी को पूरा कैसे किया जा सकता है, उसके बारे में पूरी रिसर्च करें, कहाँ आपसे मिस्टेक हो रही है। अगर वो जर्नी के लिए आप बराबर काम कर रहे हो तो अभी तक चीज़ें क्यों नहीं ठीक हो पा रही है, कहाँ कौन सी मिस्टेक आपसे हुई है, वो चीज़ों को बारे में लर्न करने की कोशिश करें, ओके। हम रहे ना रहे, हम मिले ना मिले, कुछ सॉन्ग ऐसा है, रहेंगे सदा जरा, <laughs> I don't know, प्यार की ये वादियाँ सुनेगी जा कहाँ जिसे, ये ज़मीं ये आसमां। ये कृष्णा कृष्णा करके एक मूवी है जिसका ये सॉन्ग है, हम मिले या ना मिले, हम रहे या ना रहे, रहेंगी सदा यहाँ प्यार की ये वादियाँ। बहुत ही ब्यूटीफुल सॉन्ग है, ज़रूर सुनिएगा। आपके पर्सन अपनी तरफ से ये वाइब्स आपको भेजने की कोशिश कर रहे हैं और ये सॉन्ग, ये एनर्जीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, इसके लिरिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, सुनिएगा ज़रूर। किसना मूवी का सॉन्ग है और हम रहे या ना रहे ऐसा कुछ सॉन्ग है, सुनिएगा। मुझे लिरिक्स याद नहीं आ रहे, पर ये आया है तो डेफिनेटली इसके कुछ वाइब्स आपसे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं।
हमें और जीने की चाहत ना होती अगर तुम ना होते, अगर तुम ना होते। इसका एक ब्यूटीफुल लाइन है, आप ज़रूर सुनिएगा, वो कुछ ऐसा है। तुम्हें क्या पता कि तुम मेरे क्या हो, मेरे दिल मेरी ज़िंदगी का तुम ही आसरा हो, मैं आशा की लदिया। मुझे एग्जैक्टली लाइंस याद नहीं आ रहे। ना रह रह पिरोते अगर तुम ना होते, अगर तुम ना होते। I don't know, मुझे लगता है मैंने गाना कहीं कहीं गलत गाया होगा, लेकिन इसको सुनना ज़रूर। ये आपके पर्सन आपसे बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि वो अगर अभी भी अलाइव हैं और अभी भी बोलते हैं ना कि इनकी ज़िंदगी में ये ध्यान दे पा रहे हैं, या बोलते हैं ना अपने रूटीन में रहने की कोशिश कर पा रहे हैं, वो because of you. आप उनको स्ट्रेंथ देते हैं, मोटिवेट करते हैं, और आप हो तभी वो हैं, ठीक है। मैंने कहा ना मिरर रिफ्लेक्शन है आप लोगों का, जो आप फील करते हो वो ये फील करते हैं। अरे यार कितने सॉन्ग है यार, ये सॉन्ग ही सॉन्ग आ रहे हैं, लगता है आप लोगों का म्यूजिक से बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। ये कुछ ऐसा है, तेरे लिए हम हैं जिए होठों को सिले, दिल में मगर जलती रहेंगी चाहत के दिए, तेरे लिए तेरे लिए। ओ गॉड, ओ गॉड, ओ गॉड, मैं सीरियसली अब थक गई हूँ यार, ये क्या हो रहा है। एक और यार, मैंने कुछ सिलेक्टेड ही का ये मैसेजेस निकाले थे, उसमें सब सिर्फ सॉन्ग्स आए हैं। कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है या तो आप बहुत सॉन्ग सुन रहे हो या आपके पर्सन बहुत सॉन्ग सुन रहे हैं, इसलिए ये सॉन्ग्स के वाइब्स आपको ज़्यादा भेजे जा रहे हैं। एक और सॉन्ग है, तुझसे नाराज नहीं जिंदगी हैरान हूँ हैरान हूँ। तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा सॉन्ग है, आप सुनिएगा, कुछ ना कुछ कनेक्शन होगा इस आपके पर्सन से, ठीक है। सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। रीडिंग पसंद आई मस्त वाला लाइक जल्दी से चिपकाओ, और ध्यान रखो यार जो नंबर दे रही हूँ ये पर्सनल रीडिंग के लिए दिया गया है, जो चार्जेबल होते हैं, फ्री नहीं होते। किसी भी अन्य कारण से इस नंबर पर मैसेज ना करें। और क्योंकि क्या होता है ना कि कुछ लोग मैसेज कर रहे हैं और बिना मतलब बोलते हैं ना दूसरे रीज़न से, पर्सनल रीडिंग के लिए अगर नंबर दिया तो पर्सनल रीडिंग के लिए यूज़ करें। और फिर क्या कर रहे हैं ना, जब मैं रिप्लाई नहीं कर पा रही हूँ उन्हें, क्योंकि हज़ारों लोग मैसेजेस कर रहे हैं आप, ठीक है, पर्सनल रीडिंग के लिए अप्रोच करते हैं लोग, बुक करते हैं बाकायदा पे करके, क्योंकि चार्जेस लागू होते हैं ना। तो उसके बीच में ना कुछ लोग ऐसे आते हैं जो नॉर्मल मैसेजेस कर रहे हैं ना, उनको रिप्लाई नहीं कर रही हूँ, तो वो लोग बहुत बदतमीज़ी से बिहेव कर रहे हैं, बहुत वियर्ड बिहेव कर रहे हैं। तो मैं चाहूँगी कि प्लीज़ इस बात को समझें कि बहुत लोग सिर्फ हील करने के लिए, किसी तरह की सहायता के लिए मुझे यहाँ पर अप्रोच करते हैं इस नंबर पर। उसके अलावा अगर आप लोगों को कोई भी नॉर्मल मैसेजेस या कुछ बात करनी है, इवन अपनी प्रॉब्लम भी शेयर करनी है, आप इस यूट्यूब के प्लेटफॉर्म को यूज़ करो। यूट्यूब के ठीक नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करो। मैं काफ़ी लोगों के, मैं सच में बताती हूँ, मैं बहुत कमेंट्स पढ़ती हूँ, मैं दिल से पढ़ती हूँ, मैं रात को सोने से पहले पहले पढ़ती हूँ, मैं सुबह उठते ही आप लोगों के कमेंट्स देखती हूँ। कमेंट देखती हूँ, जहाँ ज़रूरी लगता है वहाँ रिप्लाई करती हूँ, जहाँ ज़रूरी लगता है वहाँ पे मोटिवेट करती हूँ। आप लोग में से काफ़ी लोगों ने ऑलरेडी ऑब्जर्व भी किया होगा कि दी रिप्लाई करती है। मैं लाइक करती हूँ, हर कमेंट पे आपको लाइक मिलता है, ये कोई भी नहीं करता होगा। मुझे नहीं लगता है किसी के पास कोई भी यूट्यूबर आप लोगों को स्पेशली लाइक सारे कमेंट्स पे लाइक कर सके। बहुत ज़्यादा कमेंट्स होते हैं मेरे चैनल पर मैं सबको लाइक भेजती हूँ। ये तरीके का सिग्नल होता है कि मैं आप लोगों को बताती हूँ कि देखो मैंने आपका कमेंट पढ़ा। मैं आप लोगों को वाइब्स भेजती हूँ कि देखो thank you करके आप लोगों ने मुझे फॉरवर्ड किया। हर एक को रिप्लाई करना मुश्किल हो जाता है, बड़े बड़े पैराग्राफ्स नहीं लिख सकती, लेकिन क्या होता है कि कभी कभी मुझे लगता है ना कि किसी का टॉपिक कोई बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे है, परेशान है, तो मैं उस टॉपिक को लाइक नोट डाउन कर लेती हूँ और उसके बाद उस पर वो वीडियो डेफिनेटली अपलोड करती हूँ कि देखो शायद किसी तरीके से किसी की मदद हो जाए। उसके अलावा मैं एक और चीज़ करती हूँ जो कोई भी tarot रीडर नहीं कर रहा है, मैं अपनी बड़ाई नहीं कर रही हूँ, प्लीज़ मेहरबानी करके मुझे गलत मत समझना। लाइव रीडिंग्स जो मैं करती हूँ, जो लाइव में आकर मैं आप लोगों के सवाल जवाब देती हूँ, वो कोई भी नहीं करता, ठीक है। मैं स्पेशली आप लोगों के लिए इसलिए करती हूँ कि किसी तरीके से मुझे लगता है काफ़ी लोगों को हेल्प की ज़रूरत है जिसकी मैं सहायता कर सकती हूँ इस तरीके से। तो हज़ार लोग जो है अप्रोच कर रहे हैं, उसमें से 2-3 लोगों को मैं जवाब दे पाती हूँ, फिर नहीं दे पा रही हूँ तो नेक्स्ट टाइम फिर से लाइव पर ट्राई करो। मेरे बहुत सारे चैनल में कभी भी कहीं पर भी लाइव आ जाती हूँ, ठीक है। उसके अलावा एक और मैं चीज़ आप लोगों को बता रही हूँ, बहुत जल्द मैं कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म रेडी कर रही हूँ जिसमें मैं बहुत टाइम से काम कर रही हूँ। ये बहुत ईजी था, बोलते ना बहुत टफ था, मतलब बहुत ईजी नहीं था। मैं बहुत समय से उस पर काम कर रही हूँ, बहुत समय से मुझे उस पर बहुत ज़्यादा समय निकालना पड़ता है, मैं पूरा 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 टाइम उस पर लगी रही। वो प्लेटफॉर्म बहुत जल्द आप लोगों के लिए मैं लॉन्च करूंगी, जहां पर जिन लोगों के लिए अफोर्ड करना मुश्किल हो जाता है, जिन लोगों के पास पैसे देने के लिए नहीं है, नहीं हो पा रहा पे करना, या जो लोग बाहर रहते हैं और मुझे नहीं अप्रोच कर सकते, तो उन लोगों के लिए वो प्लेटफॉर्म बहुत काम का होगा, जहाँ पे उन लोगों को अपने सवालों के जवाब मिल जाएंगे, जहाँ पे पता चल जाएगा कि कब क्या कैसे होने वाला है, आप लोगों की लाइफ में चेंजेस आएगा, हर दिन की खबर आप लोगों को समझ में आ जाएगी कि कैसे होगा। सब चीज़ें आप लोगों के लिए बहुत ईजी कर दूंगी, बट उसके लिए मुझे कुछ समय लगेगा, ठीक है। तब तक के लिए सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट, ये पर्सनल रीडिंग के लिए नंबर दिया गया है जिसके चार्जेस लागू होते हैं। किसी भी और कारण से अगर आप लोग मुझसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, यूट्यूब का कमेंट बॉक्स इस प्लेटफॉर्म को ज़रूर यूज़ करो, यहाँ पर मैसेज करो, किसी तरीके की भी चीज़ आप लोग मुझे मैसेज करोगे, कमेंट करोगे, मैं डेफिनेटली जो है देखती हूँ और जहाँ मुझे ज़रूरी लगता है मैं रिप्लाई ज़रूर करती हूँ, ठीक है। सो अगर वीडियो पसंद आई मस्त वाला लाइक चिपकाओ, और उसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने और भी लिंक्स दे रखे हैं, आप मुझे वहाँ सब्सक्राइब फॉलो भी कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे अगर शॉर्ट रीडिंग्स देखना पसंद है तो इंस्टाग्राम पे भी मैं हूँ, उसकी भी लिंक दे दी है, आप मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, चलती हूँ मैं, bye bye, take care, love you all, Om Sai Ram.